Adhikar Express में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में आपको बताएँगे कि ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने पर आपका चालान कौन काट सकता है। चालान काटने का अधिकार किसे है? यदि ट्रैफिक कांस्टेबल के कंधे पर सफ़ेद रंग के फीते पर बैज है तो वह जुर्माना लगाने का अधिकार नहीं रखता है। कांस्टेबल केवल वाहन का नंबर नोट करके जेडओ को दे सकता है। जेडओ के कहने पर चालान की पर्ची काट कर दे सकता है। हालाँकि हेड कांस्टेबल जिसकी वर्दी पर बैज वाला सफ़ेद फीता बाजू पर है, वह वाहन चालक से सौ रुपये तक का जुर्माना वसूल सकता है। एएसआई या एसआई जिसके कंधे पर बैज वाला सफ़ेद फीता कंधे पर होता है, वह सौ रुपये से ज़्यादा का जुर्माना वसूल सकता है। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस में कांस्टेबल से लेकर एसआई रैंक तक के पुलिस वाले नीली पैंट, सफ़ेद शर्ट और सफ़ेद बेल्ट पहनते हैं। इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी के कंधे पर फीता रहता है। ये अधिकारी खाकी वर्दी पहनते हैं और उस पर सफ़ेद बेल्ट लगाते हैं। कोई ट्रैफिक पुलिस वाला आपका चालान तभी काट सकता है जब उसने वर्दी पहनी हुई हो और उस पर नेम प्लेट लगाई हुई हो। अगर उसने वर्दी नहीं पहनी है या नेम प्लेट नहीं लगाई हुई है तो आप उसकी कार्रवाई का विरोध कर सकते हैं और उससे उसका आईकार्ड मांग सकते हैं। किसी भी ट्रैफिक हवलदार को किसी भी वाहन चालक को गिरफ्तार करने या वाहन जब्त करने का अधिकार भी नहीं होता है। ट्रैफिक हवलदार आपसे पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल पेपर्स भी नहीं मांग सकता है, क्योंकि यह अधिकार सिर्फ आरटीओ अधिकारी का होता है। यदि आप किसी तरह का यातायात नियम तोड़ते हैं, तब भी उस हवलदार को आपकी गाड़ी से चाबी निकालने का कोई अधिकार नहीं होता है।